ग्वालियर की डबरा विधानसभा इस समय चर्चा का विषय बनी हुई है, क्योंकि यहाँ से कांग्रेस विधायक Suresh Raje का कथित आपत्तिजनक अश्लील video viral हुआ था, जिसके बाद अब पूर्व मंत्री और scindia समर्थक imarti devi का एक audio भी viral हुआ है, जिसके बाद सियासी चर्चाओं में यह विधानसभा सीट आ गई है। हमारे साथ कांग्रेस के कुछ नेता मौजूद हैं। सर बताइए, किस तरह से आप अपने नेता को देखते हैं? आपत्तिजनक video viral हुआ था।
जैसा कि आप सबको मालूम है कि जब ये video viral हुआ था तो हमारे विधायक Suresh Raje जी ने खुद अब मीडिया के सामने आकर ये कहा था कि उनको षड्यंत्र के तहत फंसाया जा रहा है, ये video फेक है। इसकी जांच की उन्होंने खुद मांग की थी कि मैं पुलिस में जाऊंगा और इस video की ए, सत्यता की पुष्टि के लिए जांच की मांग करूंगा। अब आज जो आप लोगों के माध्यम से मालूम पड़ा है और socialmedia के मालूम माध्यम से मालूम पड़ा है, पेपरों के माध्यम से मालूम पड़ा है कि आज scindia समर्थक imarti devi का audio viral हुए हैं और audio में वो क्या कह रही हैं आप सबसे छुपा नहीं है। किस तरह से भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने षड्यंत्र किया है कि किसी तरह से हम Suresh Raje जी को फंसा सकें, उनकी लोकप्रियता को धूमिल कर सकें। और जैसा कि आप सबको मालूम है कि भारतीय जनता पार्टी हमेशा से षड्यंत्र करती आई है और उस षड्यंत्र करने का जो साजिश, जो कारण है वो आप सबको मालूम है कि भारतीय जनता पार्टी की हालत Madhya Pradesh में बहुत ही दयनीय है। और scindia समर्थक ऐसा काम इसलिए कर रहे हैं कि scindia जी ठेकेदार बनते थे ग्वालियर चंबल के, और ग्वालियर चंबल में ही सबसे ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी की हालत ख़राब है, क्योंकि यहाँ एक आध सीट पर उनका खाता खुलना मुश्किल हो रहा है। तो इसलिए ये scindia समर्थक imarti devi ने ये षड्यंत्र किया है कि किसी तरह से वो भारतीय जनता पार्टी की जरा सी इज्जत बचा सकें और एक अच्छे आदमी की, जो जिसने सड़सठ हज़ार से जीती imarti devi को धूल चटा दी, उस आदमी की इज्जत को धूमिल कर सकें।
imarti devi बड़ी scindia समर्थक मानी जाती हैं, तो क्या लगता है ये audio आया है, क्या वाकई षड्यंत्र है या कुछ और है?
चूँकि scindia समर्थक imarti devi की आप बात कर रहे हैं तो वो उनका प्रारंभ से ही साजिश और षड्यंत्र में नाम आते रहा है। कहीं ना कहीं अनर, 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 अनर्गल बयान देना, उल्टी सीधे आरोप लगाना, तो यशस्वी जनसेवक आदरणीय श्री Suresh Raje जी पर ये लांछन लगाना उनकी एक भयंकर साजिश का परिणाम है। तो जैसे कि उनकी audio जैसे viral हुई है तो उसमें भी हमें देखने को मिला है कि वो किस तरह की भूमिका रच रही हैं Suresh Raje जी को फंसाने के लिए। हम इनके प्रारंभ से भी यदि देखते हैं, विचार करते हैं, तो इनकी उत्पत्ति देशद्रोह से, गद्दारी से और नफ़रत से हुई है। देश की आज वर्तमान स्थिति को देखें आप, चारों ओर नफ़रत का दौर है, जनता त्राहिमाम कर रही है, हिंदू मुसलमान से लड़ रहा है, भाई भाई से लड़ रहा है, हर जगह विवाद है। देश पूरी तरह से इनकी साजिशों के चंगुल में फंस गया है, जिसके पूर्वज और पूर्वजों की शिक्षाएं देश को बांटने की रही हैं, देशद्रोह की रही हैं, साजिश और षड्यंत्र की रही हैं। तो देश प्रेम और देशभक्ति तो इनमें कतई नहीं है। तो उसी के प्रतिफल आज हम वर्तमान स्थिति में जैसे scindia समर्थक को देखें तो scindia जी स्वयं भी गद्दार परिवार को उनका पूर्व इतिहास रहा है। अभी
अभी तक चार दिन हो गए जो video viral हुआ था कांग्रेस विधायक Suresh Raje का, तो अब तक ना तो कोई एफआईआर उन्होंने कराई और षड्यंत्र का आरोप imarti devi पर लगा रहे हैं, कैसे लेके देखते हैं आप?
भाई समस्या ये है कि ये दोनों नेता, एक कांग्रेस का है एक bjp का, ये दोनों नेता आपस में समधी हैं और वो समधी से आज से नहीं कई वर्षों से इन लोगों में आपस में बैर भावना चली आ रही है। अब चूंकि जब imarti devi कांग्रेस में थी तो वो scindia समर्थक थी, अब उनने कांग्रेस छोड़कर bjp में चले गए तो Suresh Raje को अब कांग्रेस पार्टी ने उनको टिकट दिया। अब चूंकि Suresh Raje की छवि बहुत अच्छी है इसलिए वो चुनाव जीत गए। imarti devi ने कई बार अपने बयान में ये कह दिया मैं तो कांग्रेस में बहुत अच्छी थी, अब bjp में आके मैं पछता रही हूँ। अब चूंकि चुनाव जीतना है, चुनाव जीतने के लिए लोग नए नए हथकंडे अपनाते हैं, उसी प्रांगण में ये हथकंडा अपनाया गया है। क्योंकि एक महीने, दो महीने, तीन महीने पहले से खबर चल रही थी पूरे सोशल के अंदर, हर एक आदमी ये समझ रहा था कि एक video आने वाला है, एक video आने वाला है। यह video किसी से खरीदा गया है इमरती द्वारा और उनको प्रचारित करने के लिए imarti devi ने खुद बयान दे दिए कि साहब इसको ऐसा कर दो, इसको पैसे से कर दो, ये कर दो। तो ये करनी कथनी में अंतर सब जनता समझ रही है। आज क्षेत्र के डबरा क्षेत्र के विधानसभा के जो लोग हैं वो इस चीज़ को समझ रहे हैं कि जो झूठे आरोप लगाए जा रहे हैं, क्योंकि वो आदमी जो विधायक है आज की डेट में हमारा, वो बहुत अच्छा काम कर रहा है, जनता से जुड़ा हुआ है, जनता की लोगों की मांग कर रहा है। imarti devi पूर्व में मंत्री थी, उनने कोई भी काम नहीं कर पा पाए। बिलौआ के अंदर एक डैम था जिसकी मंजूरी मुख्यमंत्री ने आके घोषणा करी थी हम डैम बनवा देंगे, अब वो डैम भी नहीं बनवा पा रहे, पा, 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 पाया उनने। तो अब जनता से समझ गई है ये झूठे वादे शिवराज सिंह के हैं और imarti devi को हराने के लिए बिल्कुल जनता तैयार बैठी है। इसी प्रकार इस प्रकार के लांछन Suresh Raje के ऊपर लगाए जा रहे हैं। Suresh Raje एक बहुत अच्छे व्यक्ति हैं और काम करने वाले व्यक्ति हैं, जनता से जुड़े हुए हैं, जिसकी वजह से आज जनता ने उनको जीत के जिताया था। आगे आने वाले सभा में फिर वो जीतेंगे और इससे कई हजार पचास हजार वोट से चुनाव जीतेंगे, ये जनता की डिमांड है।
तो ये थे ग्वालियर से हमारे साथ कुछ कांग्रेस नेता। इनका साफ तौर पर कहना है कि जो उनके विधायक हैं वो बिल्कुल पाक साफ हैं और जो scindia समर्थक imarti devi हैं उन्होंने ये पूरा षड्यंत्र रचा है। अब देखना होगा 2023 के विधानसभा चुनाव में डबरा विधानसभा से कांग्रेस को जीत मिलती है या फिर bjp अपना परचम लहराती है। ग्वालियर से TV9 digital Madhya Pradesh के लिए धर्मेंद्र शर्मा।